हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर दोस्तों आप लोग यहां पे Amazon पे अपना ऑर्डर, पुराने ऑर्डर को चेक कर रहे हैं कि आपने पास्ट में जो है क्या क्या सामान ऑर्डर किया था अमेज़न से, बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ रहा है कि अमेज़न में जो भी आपके पुराने ऑर्डर है वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो इसको आपको कैसे ठीक करना है और आप लोग यहाँ पे कैसे देख सकते हैं कि अमेज़न में आपने पहले क्या-क्या ऑर्डर किया था, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इसको जो है चेक करना है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे अमेज़न को ओपन करिए। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोग यहाँ पे क्या करिए, यहाँ पे कार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। जैसे ही आप लोग यहाँ पे कार्ट में क्लिक करेंगे तो फिर उसके बाद यहाँ पे आपको मेनू का ऑप्शन आएगा, तो फिर मेनू वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। जब आपको मेनू वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पे आपको ऑर्डर का ऑप्शन आता है, तो ऑर्डर पे क्लिक करिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जब आप ऑर्डर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो भी सामान आपने ऑर्डर किया होता है वो यहाँ पे जो है बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कोई भी कुछ भी परचेस किया था हमने तो वो बिल्कुल भी शो नहीं कर रहा है। तो ऐसे में आपको क्या करना है कि यहाँ पे दोस्तों फिल्टर का ऑप्शन आता है, तो फिल्टर पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, फिल्टर में जब आप क्लिक करेंगे तो आपको इसको जो है ऑर्डर पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको जिस भी ईयर का ऑर्डर आपको चेक करना है उस ईयर को आप सेलेक्ट कर लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं आपको सपोज़ 2021 का आपको दिखाता हूँ, तो इस तरीके से आपको जो है सेलेक्ट कर लेना है जिस भी ईयर का आप यहाँ पे ऑर्डर देखना चाहते हैं उसको, और उसको अप्लाई करना है। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे दोस्तों तो उस ईयर में आपने क्या-क्या ऑर्डर किया था अमेज़न से तो वो जो है पूरा आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे बेसिकली ये जो फिल्टर का ऑप्शन है ना वो यहाँ पे ऐड कर दिया गया है अपडेट के बाद। तो काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं होता है फिल्टर की, इससे जो है आप लोग पता लगा सकते हैं। इस, इसमें जो है आप लोग पिछले 4-5 साल का पता लगा सकते हैं दोस्तों। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।